हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे M I eleven i hyper charge में और Oppo Reno six five G में। देखते हैं कि बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले से। तो एम आई की है six point sixty seven inch की, रेजुलेशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस pixel, screen super AMOLED display. Oppo की है display six point forty three inch की, रेजुलेशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल और स्क्रीन एमोलेड डिस्प्ले। और आपको एम आई में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है और ओप्पो में है नाइनटीन हर्ट्ज़ का, और दोनों में ही आपको पंच और कैमरा मिल जाता है। बात करते हैं प्रोसेसर की, तो एम आई का है मीडियाटेक का डायमेंसिटी नौ सौ बीस का, सी पी यू है टू पॉइंट पाँच गीगाहर्ट्ज़ ऑक्टा कोर का, सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट। और ओप्पो का जो प्रोसेसर है वो है मीडियाटेक का डायमेंसिटी नाइन हंड्रेड का, सी पी यू है टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ ऑक्टा कोर का, सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट और प्रोसेसर क्वालिटी में एम आई बेस्ट है। बात करते हैं बैक कैमरे की, तो एम आई का है ट्रिपल मेन कैमरा एक सौ आठ मेगापिक्सल का, ओप्पो का भी ट्रिपल है, मेन कैमरा है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का। बात करते हैं फ्रंट कैमरे की, तो एम आई का है सोलह का, ओप्पो का है थर्टी टू का। और कैमरा की क्वालिटी में ओप्पो बेस्ट है क्योंकि इसमें जो सेंसर होता है वो बेस्ट है। और एम आई में जो बैटरी है और ओप्पो में बैटरी है वो सेम ही साढ़े चार हज़ार एम एच की मिल जाती है और दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। बात करते हैं चार्जर की, तो एम आई में आपको मिलता है वन ट्वेंटी वाट का और ओप्पो में आपको मिलता है सिक्सटी फाइव वाट का। दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है, दोनों में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी मिल जाता है। और आपको एम आई में रैम मिलती है छः जी बी आठ जी बी की, ओप्पो में रैम मिलती है आठ जी बी की। दोनों की मेमोरी सेम एक सौ अट्ठाईस जी बी की, दोनों में ही आपको एंड्रॉइड इलेवन मिलता है अपने अपने यू आई के साथ। और ये बात कर लेते हैं प्राइस की, तो एम आई का है स्टार्टिंग छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, ओप्पो का है स्टार्टिंग उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।